प्रिये बच्चों, सूप्रबहाद, आपने आ, इ, और इ मात्रा के शब्दों को पढ़ना और लिखना सीख लिया है. हम अलग मात्रा के शब्दों पर गोला लगाना सीखेंगे. सबसे पहले हम इन शब्दों को पढ़ेंगे, फिर हम अलग मात्रा के शब्दों पर गोला लगाएंगे. तो पिरिये बचों आओ शुरू करें. अलग में क्या है? आ की मात्रा और दिन में इ की मात्रा है. तो हमारा अलग शब्द क्या हुआ? दिन. तो हम किस पर गोला लगाएंगे? दिन पर. बचों अब हमारे अगले शब्द हैं ग, आ, ल, गाल. ल, आ, ल, लाल. म, इ, ल, मिल, ब, आ, ल, बाल. बचों गाल, लाल और बाल. इन सम में आ की मात्रा है और मिल में छोटी की मात्रा है. तो बचों हम किस पर गोला लगाएंगे? मिल पर. हमारे अगले शब्द हैं प, इ, न, पिन, स, इ, प, सी, ब, इ, न, बिन. इ, ग, इ, न, गिन. पिन, बिन, गिन. ये इ मात्रा के शब्द है. सीब, इ मात्रा का शब्द है. तो बचों हम किस पर गोला लगाएंगे? सीब पर. हमारे अगले शब्द हैं म, क, अड, इ, मकडी. ह, इ, र, अण, हि, र, न, क, इ, स, आ, न, किसान. द, इ, ल, दिल. तो बचों हिरन, किसान, दिल. ये इ मात्रा के शब्द है. मकडी, इ मात्रा का शब्द है. तो हम किस पर गोला लगाएंगे? मकडी पर. क्योंकि ये इन सबसे अलग है. हमारे अगले शब्द हैं म, ह, इ, न, आ, महीना. प, स, इ, न, आ, पसीना. कव, इ, कवी, ज, इ, त, जी, महीना. पसीना. जी, ये इ मात्रा के शब्द है. कवी, इ, मात्रा का शब्द है. तो बच्चों, इसमें अलग शब्द कौन सा हुआ? कवी. तो हम किस पर गोला लगाएंगे? कवी पर. तो बच्चों, आपको अलग शब्दों पर गोला लगाना आ गया. अब आप इसका अभ्यास अपनी अभ्यास पुस्तिका में करना. धन्यवाद.